नमस्कार मित्रों आजी के बेडियों में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि मीन रासी वालों का आजी का दिन यानी की 23 अक्टूबर 2020 का दिन कैसा बीतेगा अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियों को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा लेकिन सबसे पहले इस वीडियों को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्रेब कर दें इस वीडियों के अंत में आपके आजी के दिन का अनोखा टूट का भाग्यसाली र सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं आपके सुवास्त के बारे में मित्रों सुवास्त के दृष्टी कौन से आपका शमय आपका शाथ नहीं देगा मित्रों आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक आज से पहले बीमार थे जिनका शुवास्त साथ नहीं दे रहा था तो आज के दिन अपने रहन सहन अपने खान पान के परती आपको साबधानी बरतना होगा लेकिन अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के दृष्टी कौन से भी आपका शमय आपका शाथ नहीं देगा मित्रों आज के दिन आपको अपने फिजूल खर्ची पे अपने फालतू के खर्चों पे धियान देना होगा कंट्रोल करना होगा क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय के दोरान धन संपती के मामलों में आपको पड़िशानी का सामना करना पड़ेगा मित्रों आज के दिन अगर आप अपने घर पड़िबार में कोई पड़िवर्तन कोई बदलाब करना चाहते हैं तो पड़िवर्तन करने से पहले आपको अपने घर बालों से बात करना होगा अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपका घर पड़िबार आपके घर पड़िबार का माहौल बहुत ही जियादा बिहतर और सांदार होगा लेकिन अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टी कोन से आपका शमय बहुत ही जयादा बिहतर और सांदार है मित्रों आज से पहले अगर आपके प्रेम संबंध में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या था तो आज के दिन उस पड़ेशानी को खत्म करने का पड़ियास आपको करना होगा क्योंकि आज के दिन इस काम को करने में आपका शमय आपका भग आपका शाथ अवश्य मित्रों आज आपके लिए भाग्यसाली रंग है क्रीम और सफेद आज आपके लिए भाग्यसाली अंक है नौ यानी की नाइन दोस्तों आज के दिन अपने समय को बहतर और सांधार बनाने के लिए आप दिब्यांग लोगों की सेबा करें दिब्यांग लोगों की सहायता करें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सबस्क्राइब कर दें, इस वीडियो के नीचे हर हर महादेब कमेंट कर दें, साथ में इस वीडियो को आप वाटसेप, फेस्बुक, इंस्टाग्राम, ट्वीटर हर जगह सेयर कर दें, धन्यवाद